आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
कोविड नाइन्टीन महामारी की दूसरी लहर कम होने के बाद केंद्र सरकार के नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने ताजनगरी से अहमदाबाद, भोपाल, बेंगलुरु के लिए ताजनगरी के खेरिया सिविल एयरपोर्ट से विभिन्न एयरलाइंस कंपनियों को फ्लाइट शुरू करने की अनुमति दी है। पर्यटन व्यवसाय से जुड़े लोगों ने इसे ताजनगरी के पर्यटन और होटल व्यवसाय के लिए शुभ संकेत बताया है।
कोविड उन्नीस महामारी की दूसरी लहर कम होने के बाद केंद्र सरकार के नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने ताजनगरी से अहमदाबाद, भोपाल, बेंगलुरु के लिए ताजनगरी के खेरिया सिविल एयरपोर्ट से विभिन्न एयरलाइन कंपनीज को फ्लाइट शुरू करने की अनुमति दी है। पर्यटन व्यवसाय से जुड़े लोगों ने इसे ताजनगरी के पर्यटन और होटल व्यवसाय के लिए शुभ संकेत बताया है। होटल एवं पर्यटन व्यवसाय से कई सालों से जुड़े पर्यटन व्यवसायी अरुण डंग ने बताया कि उत्तर प्रदेश में कई शहरों में एयरपोर्ट और एयर स्ट्रिप्स हैं। इन पर देश के विभिन्न बड़े शहरों से एयर ट्रैफिक रहता है। अंतर्राष्ट्रीय पटल पर टूरिज्म के लिहाज से ताजनगरी इंटरनेशनल स्तर की सिटी है। यहाँ पर साल में पहले कभी कभार चार्टर्ड प्लेन आते थे। अभी कुछ महीनों पहले से यहाँ से भोपाल, मुंबई, अहमदाबाद और बैंगलोर के लिए फ्लाइट शुरू की गई, लेकिन यह कोविड के चलते बंद करनी पड़ी। लेकिन एक बार फिर से कोविड की दूसरी लहर कम होने पर इंडिगो ने भोपाल, अहमदाबाद और बैंगलोर के लिए फिर से फ्लाइट शुरू की है। निश्चित ही इससे ताजनगरी के पर्यटन और होटल व्यवसाय को फायदा होगा।
देखिए, पर्यटन तो आज का जो आधारित है वो इस बात पे आधारित है कि आने जाने के साधन क्या है, कनेक्टिविटीज़ क्या है और संपर्क स्रोत क्या है। सही तरह का जो क्लाइंट जिसको हम नज़र में रख रहे हैं और जो एक इकनॉमी में सुधार लाता है, वो आज फ्लाइट से आना ज़्यादा पसंद करता है। और देखा जाए तो कुछ देशों को जो पर्यटन में एकदम इजाफा या वृद्धि हुई, उसमें इसने अपना बड़ा अहम रोल अदा किया।
जी।
आज भारत के अंदर कुल मिला के पौने पाँच सौ या पाँच सौ के आसपास, तकरीबन चार सौ पचासी के कहते हैं एयर स्ट्रिप्स हैं, जिसमें से एक सौ तेईस एयरपोर्ट ऐसे हैं जहाँ पर शेड्यूल फ्लाइट चलती है।
जी।
ताजनगरी के खेरिया सिविल एयरपोर्ट में बैंगलोर, भोपाल और अहमदाबाद के लिए एक बार फिर फ्लाइट शुरू होने से शहर के लोगों में फिल्म गीतकार लेखक संजय दुबे ने कहा कि ताजनगरी में आए दिन फिल्मों और सीरियल्स की शूटिंग होती रहती है। अगर एक बार फिर ताजनगरी से मुंबई के लिए नियमित फ्लाइट हो तो यहाँ मुंबई से सीधे फिल्म अभिनेता और क्रू मेंबर्स की टीम के सदस्य शूटिंग के लिए आसानी से आ जा सकेंगे और यहाँ से मुंबई को बिजनेस के सिलसिले में जाने वाले व्यवसायियों को काफी सहूलियत होगी।
बहुत अच्छी खबर है आगरा के लिए, चूँकि आगरा पर्यटन नगरी है, आगरा व्यावसायिक नगरी है और अब तो आगरा हमारा फिल्मी नगरी भी है। देखिए, पहले उनतीस मार्च को आगरा से बेंगलोर आगरा से अहमदाबाद और आगरा से बम्बई नियमित फ्लाइट थी, मगर दुर्भाग्य हमारा कि कोरोना बढ़ा तो ये तीनों फ्लाइटें बंद हो गई। फिर अब ये अच्छी खबर है कि आगरा से बेंगलोर और आगरा से अहमदाबाद और आगरा से भोपाल फिर दोबारा से नियमित कर दी है। अब थोड़ा बम्बई के लिए कमी है कि बम्बई की फ़्लाइट जो पहले नियमित थी वो भी हमें उम्मीद है कि जल्दी से शुरू हो जाएगी, क्योंकि बम्बई के लिए ट्रैफिक यहाँ से बहुत निकलता है। और ये तीनों फ़्लाइटें अच्छी चल रही हैं और खूब भर के जा रही हैं और नियमित चल रही हैं।
ताजमहल के चलते ताजनगरी पर्यटन के अंतर्राष्ट्रीय पटल पर विश्व में अपनी एक अलग पहचान रखती है। यहाँ ताजमहल के साथ ही फतेहपुर सीकरी और आगरा किला पुरातत्व विभाग विश्वदाय स्मारक की सूची में शामिल है। इसके चलते शहर के पर्यटन और होटल व्यवसायी केंद्र सरकार से खेरिया सिविल एयरपोर्ट से विश्व के प्रमुख देशों के लिए सीधी इंटरनेशनल स्तर की फ्लाइट चलाने की मांग करते रहे हैं। सी न्यूज के लिए अजय बहादुर की रिपोर्ट।